मित्रों जय माता दी। आप देख रहे हैं Dharma Shiksha. Dharma Shiksha में हर रोज की तरह एक बार फिर से मैं हाजिर हूं आज का संपूर्ण राशिफल लेकर। ये संपूर्ण राशिफल है बुधवार यानी कि 5 अगस्त 2020 का। अगर आज के पंचांग की बात करें तो आज है विक्रम संवत 2077 भाद्रपद मास कृष्ण पक्ष की द्वितीया तिथि। द्वितीया तिथि आज रात के दस बजकर बावन मिनट तक रहने वाला है। उसके बाद तृतीया तिथि आरंभ हो जाएगी। नक्षत्र आज रहेगा घनिष्ठा। घनिष्ठा नक्षत्र आज सुबह के नौ बजकर तीस मिनट तक रहने वाला है। उसके बाद शतभिषा नक्षत्र आरंभ हो जाएगा। व्रत त्योहार में आज है रथ जग्गा, साथ ही भीमचंडी विंध्याचल जयंती भी आज है। मित्रों अगर आपको आज का पंचांग और भी विस्तार से जानना है, विभिन्न मुहूर्तों के बारे में जानना है, तो डिस्क्रिप्शन में आज के पंचांग का लिंक दिया हुआ है, वहां से आप आज के पंचांग के बारे में विस्तार से जान सकते हैं। मित्रों आज के संपूर्ण राशिफल में हम जानने वाले हैं कुल 12 राशियों का आज का राशिफल। साथ ही हम जानेंगे आज का शुभ समय, अशुभ समय, दिशाशूल, शुभ खाद्य, राशि अनुसार क्या खाद्य पदार्थ आपके लिए अशुभ रहेगा, राशि अनुसार कौन सा रंग आपके लिए शुभ रहेगा और राशि अनुसार कौन सा अंक आपके लिए शुभ रहने वाला है, यानी कि आपका लकी नंबर क्या रहने वाला है। तो वीडियो में हमारे साथ अंत तक बने रहिए और संपूर्ण राशिफल के वीडियो का लाभ उठाइए। वीडियो आपको पसंद आता है तो वीडियो को लाइक जरूर करें, साथ ही अपनी प्रतिक्रिया में जय माता दी तो जरूर लिखें। मित्रों आज के 12 राशि का राशिफल आपको बताना आरंभ करूं उससे पहले आइए एक नजर डाल लेते हैं आज के ग्रहों की स्थिति पर, क्योंकि ग्रहों की स्थिति पर ही पूरा का पूरा राशिफल निर्भर करता है। आज शुक्र और राहु दोनों एक साथ मिथुन राशि में, बुध सूर्य के साथ कर्क राशि में, गुरु केतु के साथ धनु राशि में, शनि मकर राशि में, चंद्रमा कुंभ राशि में, मंगल आज मीन राशि में विराजित है। तो इन्हीं सभी ग्रहों का मिला जुला हाल आज के राशिफल में हम जानने वाले हैं। तो आइए बात करेंगे पहली राशि मेष राशि की। मेष राशि में चंद्रमा आज तीसरे स्थान में विराजित है, जिसके फलस्वरूप आज जीवन का कोई भी बड़ा फैसला लेने से आपको बचना चाहिए। अगर बहुत जरूरी हो तो कुछ अनुभवी लोगों की सलाह जोड़ लें, उनकी सलाह से ही कुछ फैसला लें, क्योंकि आपके द्वारा लिए गए निर्णय आज गलत साबित हो सकते हैं। कामकाज में आपको सफलता मिलेगी। कोई पुराना दोस्त आपको आज मिल सकता है। साथ ही साथ आपके संतान को कष्ट भी हो सकता है, तो उसका ध्यान रखें। किसी मित्र से आपकी अनबन भी हो सकती है, तो अपनी वाणी पे नियंत्रण जरूर रखें। परिवार के साथ किसी धार्मिक यात्रा पे जाने के योग आज आपके बन सकते हैं। भगवान के प्रति आपकी आस्था बढ़ेगी। व्यापार और धन की बात करें तो किसी प्रियजन की मदद से आपके व्यापार में वृद्धि हो सकती है। माता-पिता से भी आर्थिक सहयोग आपको मिल सकता है। आज कहीं अगर आप निवेश करेंगे तो उसका फायदा आपको भी होगा। व्यापार में नए अनुबंध हो सकते हैं। कुल मिलाकर आपका आर्थिक पक्ष आज बेहतर रहने वाला है। बात करेंगे विद्यार्थी की। विद्यार्थी आज अपने पढ़ाई को लेकर थोड़े चिंतित और निराश रह सकते हैं, लेकिन आपको चिंता और निराशा से निकलकर अपनी पढ़ाई में मेहनत करना होगा। सफलता आपको तभी मिलेगी। स्वास्थ्य की बात करें तो गले या मुंह से संबंधित कुछ परेशानियां रह सकती है, तो अपना ध्यान जरूर रखें। प्रेम संबंध की बात करें तो प्रेम संबंधों के लिए आज के दिन बढ़िया रहने वाला है। जीवन साथी आज आपकी कई तरह की इच्छाओं की पूर्ति करेंगे। वैवाहिक जीवन में समरसता आपकी बनी रहेगी।
संबंध अच्छे बने रहेंगे। आज के दिन चने की दाल खाएंगे तो आपके लिए शुभ रहेगा। आपके लिए आज का शुभ रंग गोल्डन कलर और आपके लिए आज का लकी नंबर आठ रहने वाला है। बात करेंगे वृष राशि की। वृष राशि में चंद्रमा आज चौथे स्थान में विराजित है, जिसके फलस्वरूप आज आपको कुछ फंसे हुए कार्यों को निपटाने में सफलता की प्राप्ति होगी। आज आपके लिए अच्छा दिन है। बहुत सारे कार्यों को आप खत्म करने में सफलता की प्राप्ति कर सकते हैं। तो आपके जितने भी रुके हुए, फंसे हुए, बिगड़े हुए कार्य हैं, उन सबको खत्म करने का कोशिश आज जरूर करें। अपने काम को लेकर अगर संकोच में नहीं रहेंगे आज तो आपको उसका फायदा जरूर मिलेगा। आज हो सकता है आपको अपना प्रभाव जमाने के लिए कहीं पर झूठ भी बोलना पड़े। आज आप अपने बच्चों की पढ़ाई में भी रुचि ले सकते हैं। बात करेंगे व्यापार और धन की, तो आज कहीं भी धन निवेश करने से बचें, यहाँ आपको हानि हो सकती है। आज आपके पैसे ज़्यादा खर्च हो सकते हैं। लापरवाही और संकोच में ना पड़े, इससे आपको आपके करियर में हानि होगी। अपने व्यापार में योजनाबद्ध तरीके से आगे बढ़ें, आपको फायदा होगा। विद्यार्थी की बात करें तो विद्यार्थियों के लिए आज का दिन अनुकूल रहने वाला है। मेहनत ज़्यादा करना पड़ सकता है आपको, लेकिन मेहनत करेंगे तो सफलता भी आपको मिलेगी। स्वास्थ्य की बात करें तो आज आपको सिर में दर्द रह सकता है, साथ ही कफ का सामना भी करना पड़ सकता है, तो अपने स्वास्थ्य का ध्यान जरूर रखें और ठंडी चीज़ें खाने से बचें। प्रेम संबंध की बात करें तो आज आपका वैवाहिक जीवन सुखमय रहेगा, लेकिन जीवन साथी के स्वास्थ्य का ध्यान रखें। अविवाहित लोगों को भी प्रेम संबंध में सफलता मिलने के योग आज बन रहे हैं। प्यार के इजहार करने के लिए भी आज का दिन अच्छा रहने वाला है। आज के दिन अगर बेसन से बनी हुई चीज़ें खाएंगे तो आपके लिए शुभ रहेगा। आपके लिए आज का शुभ रंग खाकी कलर और आपके लिए आज का लकी नंबर छः रहने वाला है। बात करेंगे मिथुन राशि की। मिथुन राशि में चंद्रमा आज पांचवें स्थान में विराजित है, जिसके फलस्वरूप निजी और कामकाजी जीवन में कुछ अच्छे बदलाव के संकेत आपको मिल सकते हैं। नौकरी और कारोबार में आपको अपने व्यवहार को और भी अच्छा करने की जरूरत है। अचानक से कहीं यात्रा पे जाने के योग आपके बन सकते हैं। कामकाज में आपको सफलता भी मिल सकती है। ऑफिस में या फील्ड में ज़्यादा समय आपको देना पड़ सकता है। आज नकारात्मक सोच भी आ सकती है, तो नकारात्मक सोच से बचें, इससे आपके काम बाधित हो सकते हैं। व्यापार और धन की बात करें तो भौतिक सुख सुविधा वाली चीज़ों में बढ़ोतरी होगी, व्यापार में मुनाफा भी होगा, साथ ही नौकरी के लिए अनुकूल स्थिति बनी रहेगी। अपने व्यापार में आप वृद्धि भी कर पाएंगे। विद्यार्थी की बात करें तो विद्यार्थी आज ज़्यादा मेहनत करना पड़ेगा उनको, मेहनत करेंगे तो उसका फल भी आपको उतना मिलेगा। तो मेहनत में किसी प्रकार की कोई भी कमी बिल्कुल ना रखें। स्वास्थ्य की बात करें, स्वास्थ्य में आज उतार चढ़ाव के योग बन रहे हैं, लेकिन भोजन संबंधी अगर कुछ दिक्कतें हैं तो वो खत्म भी होंगे। प्रेम संबंध की बात करें, प्रेम संबंधों में आज उतार चढ़ाव आ सकते हैं। जीवन साथी की मदद और प्यार आपको मिलेगा, लेकिन जीवन साथी से वाद विवाद में ना पड़े, लड़ाई झगड़े भी आपके हो सकते हैं। आज आज के दिन चने की दाल खाएंगे तो आपके लिए शुभ रहेगा। आपके लिए आज का शुभ रंग हरा रंग और आपके लिए आज का लकी नंबर तीन रहने वाला है। बात करेंगे कर्क राशि की। कर्क राशि में चंद्रमा आज छठे स्थान में विराजित है, जिसके फलस्वरूप आज अगर आप कोई कार्य आरंभ करेंगे तो उसमें आपको सफलता मिलेगी। दूसरों की मदद करेंगे तो उसका फायदा आपको भी कुछ ना कुछ मिलेगा। कुछ क्षेत्रों में तो नई शुरुआत हो सकती है, किसी प्रकार के धार्मिक कार्य करने के योग भी बन सकते हैं। परिवार की सुख सुविधाओं में विस्तार होगा। संतान की तरफ से थोड़ी चिंता आपको रह सकती है आज, खास करके संतान के गतिविधियों से वाद विवाद हो सकते हैं, तो ऐसी स्थिति ना आने दें, विवादों से आज बचें। व्यापार और धन की बात करें तो व्यापार में आज नया कार्य आरंभ कर सकते हैं, लेकिन नया कार्य आरंभ करने से पहले वीडियो के अंत में जरूर जान लें आज का शुभ समय क्या है। शुभ समय में ही नया कार्य आरंभ करें ताकि आपको सफलता की प्राप्ति निश्चित तौर पर होगी। निवेश करने में आज आप अचानक से फैसले ले सकते हैं। पैसे के लेन देन में आपको किसी के झूठ के कारण आज नुकसान भी हो सकता है। कोई अटका हुआ धन आपको प्राप्त हो सकता है। व्यापारिक यात्रा के योग भी बन रहे हैं। विद्यार्थी की बात करें तो विद्यार्थियों के लिए आज के दिन बढ़िया रहने वाला है। मेहनत करें, सफलता की प्राप्ति आपको निश्चित तौर पर होगी। स्वास्थ्य की बात करें तो स्वास्थ्य आपका अच्छा रहने वाला है। सुबह सुबह अंकुरित अनाज खाएं, इससे आपका पेट साफ रहेगा और स्वस्थ भी रहेंगे। प्रेम संबंध की बात करें, जीवन साथी का सहयोग प्राप्त होगा आपको। जीवन साथी आपके भावनाओं का सम्मान भी करेंगे। आज के दिन चांदी के बर्तन में खीर खाते हैं तो आपके लिए शुभ रहेगा। आपके लिए आज का शुभ रंग सी ग्रीन कलर और आपके लिए आज का लकी नंबर सात रहने वाला है। बात करेंगे सिंह राशि की। सिंह राशि में चंद्रमा आज सातवें स्थान में विराजित है, जिसके फलस्वरूप घर परिवार की स्थिति में सुधार लाने के आपके विचारों को आज समर्थन मिल सकता है। आपके रोजमर्रा के काम भी पूरे हो सकते हैं। तनाव से बाहर निकलने में आपको मदद भी मिल सकती है। आज आप दूसरों की मदद करेंगे। कुछ पुराने मामले आपके सुलझ सकते हैं। कुछ लोग आपकी भावनाओं से खेल भी सकते हैं, तो ऐसे लोगों से सावधान रहें। संतान के सुख में वृद्धि होगी। मित्रों का सहयोग भी आपको मिलेगा। बिना वजह वाले विवादों से बचें। दिन भर में आपको आज कुछ अच्छे समाचार की प्राप्ति हो सकती है। कार्य क्षेत्र में आपका वर्चस्व बना रहेगा। दिन भर खुश रहेंगे और प्रसन्न भी रहेंगे। बात करेंगे व्यापार और धन की, तो व्यापार में आज आपकी व्यस्तता बनी रहेगी। आर्थिक स्थिति आपकी बेहतर भी होगी। विद्यार्थी की बात करें तो विद्यार्थियों के लिए आज के दिन अच्छा रहने वाला है। कम मेहनत में भी ज़्यादा सफलता की प्राप्ति आपको हो सकती है। फिर भी मेहनत में किसी प्रकार की कोई भी कमी बिल्कुल ना रखें। स्वास्थ्य की बात करें तो पुराने रोग खत्म हो सकते हैं। स्वास्थ्य में भी सुधार होगा। दाएं हाथ या शरीर के किसी भी दाएं अंग में आज चोट लग सकती है, तो संभल कर रहे हैं। प्रेम संबंध की बात करें, दाम्पत्य जीवन सुख में रहेगा। घर में खुशी का माहौल भी रहेगा। आज के लिए उड़द की दाल खाएंगे तो आपके लिए शुभ रहेगा। आपके लिए आज का शुभ रंग सुनहरा रंग और आपके लिए आज का लकी नंबर चार रहने वाला है। बात करें कन्या राशि की। कन्या राशि में चंद्रमा आज आठवें स्थान में विराजित है, जिसके फलस्वरूप आज आपकी सामाजिक महत्व के कार्यों में व्यस्तता बनी रहेगी। आज किसी अनचाहे व्यक्ति से आपकी मुलाकात हो सकती है, जिसके कारण आपका मूड भी आज ऑफ रह सकता है। खान पान में आपकी रुचि बढ़ेगी। आपको सलाह दी जाती है कि आज किसी भी मामले को हल्के में बिल्कुल भी ना लें। कार्य क्षेत्र में आपको सफलता मिलेगी और लोग आपसे खुश भी रहेंगे। प्रेम संबंध के बात करें तो प्रेम प्रस्ताव आपके आज विफल हो सकते हैं, विवाद होने की संभावना बन रही है, तो प्यार के इजहार करने से आपको बचना चाहिए आज। व्यापार और धन की बात करें तो नौकरी और कार्य क्षेत्र में बदलाव हो सकता है। आय के साधनों में बढ़ोतरी होगी, खर्च आपका बढ़ेगा। बिजनेस पार्टनर की मदद से व्यापार में लाभ होगा। मकान या भूमि संबंधित कार्यों में थोड़ी चिंता आपकी आज रह सकती है। लेकिन विद्यार्थी की बात करें तो विद्यार्थियों के लिए आज के दिन मेहनत भरा रह सकता है। ज्यादा मेहनत का आपको कम फल प्राप्त हो सकता है, फिर भी मेहनत में किसी प्रकार की कोई भी कमी बिल्कुल ना रखें। स्वास्थ्य की बात करें तो आज के दिन थकान और आलस्य से परेशान रह सकते हैं। अपने आप को कम समय दे पाएंगे। अपने माता के स्वास्थ्य का भी ध्यान रखना चाहिए आपको। आज के दिन अगर दही खाएंगे तो आपके लिए शुभ रहेगा। आपके लिए आज का शुभ रंग ब्राउन कलर और आपके लिए आज का लकी नंबर छह रहने वाला है। बात करेंगे तुला राशि की। तुला राशि में चंद्रमा आज नौवें स्थान में विराजित है, जिसके फलस्वरूप आज आपकी योजना सफल हो सकती है। दिन भर आप व्यस्त रहेंगे। आज आप अपना काम पूरी एकाग्रता के साथ भी कर पाएंगे। दोस्तों की तरफ से कुछ अच्छी खबर आपको मिल सकती है। संतान से सुख मिलेगा। पारिवारिक मामले में थोड़ी उलझन आपकी लेकिन आज बढ़ सकती है। धैर्य में कमी भी आ सकती है। कार्य क्षेत्र में आपकी स्थिति में सुधार भी संभव है। व्यापार और धन की बात करें तो व्यापार और निवेश में धन आने की संभावना बन रही है, तो सलाह विचार करके ही कुछ कार्य करें। अचानक से धन लाभ की भी संभावना बन रही है, साथ ही आपके खर्च भी बढ़ सकते हैं आज। विद्यार्थी की बात करें तो आज विद्यार्थियों के आत्मविश्वास में बढ़ोतरी होगी, जिससे लक्ष्य को प्राप्त करने में आपको आसानी भी होगी। स्वास्थ्य की बात करें तो स्वास्थ्य आज आपका ठीक ठाक रहेगा, लेकिन अपने पिता के स्वास्थ्य का आपको ध्यान रखना चाहिए आज। प्रेम संबंध की बात करें तो अविवाहित लोगों को भी प्रेम संबंध में आज सचेत रहने की जरूरत है। आपके प्रेम संबंध उजागर हो सकते हैं, साथ ही आपके पार्टनर का मूड भी खराब रह सकता है। जीवन साथी से आज नोकझोंक की संभावना भी बन रही है। आज के दिन अगर गेहूं से बनी हुई चीजें खाएंगे तो आपके लिए शुभ रहेगा। आपके लिए आज का शुभ रंग नीला रंग और आपके लिए आज का लकी नंबर छह रहने वाला है। बात करेंगे वृश्चिक राशि की। वृश्चिक राशि में चंद्रमा आज दसवें स्थान में विराजित है, जिसके फलस्वरूप आज किसी पर ज्यादा भरोसा करने से बचें। कार्य क्षेत्र में आपके अधिकारी आपसे प्रसन्न रहेंगे। आपके आत्मविश्वास में बढ़ोतरी भी होगी। मकान, जमीन जायदाद से संबंधित मामले आज आपके सुलझ सकते हैं। साथ ही नए लोगों से दोस्ती भी संभव है। आज आपकी बोली गई बातों का गलत अर्थ भी निकाला जा सकता है, तो अपनी वाणी पर नियंत्रण जरूर रखें और जो भी बोलें सोच समझ कर ही बोलें। कहीं घूमने फिरने के योग भी बन सकते हैं आज आपके। व्यापार और धन की बात करें तो आज व्यापार में परिवर्तन की संभावना बन सकती है। कहीं निवेश अगर करना चाहते हैं तो लोगों की सलाह निश्चित तौर पर लें। खर्च में आपकी बढ़ोतरी होगी, जिसके कारण आपको चिंता भी रह सकती है। विद्यार्थी की बात करें तो विद्यार्थियों की रुचि आज पढ़ाई में बढ़ेगी, साथ ही इसके परिणाम भी अच्छे होंगे। स्वास्थ्य की बात करें तो सिर और पेट संबंधी कुछ परेशानी आपको रह सकती है। अपने भोजन का ध्यान रखें, कोई पुरानी बीमारी आपको आज परेशान भी कर सकती है। प्रेम संबंध की बात करें तो आज अपने जीवन साथी के प्रति सकारात्मक विचार रखें, उनकी भावनाओं का सम्मान करें। साथ ही आने वाले दिनों की महत्वपूर्ण कामों की योजना उनके साथ शेयर जरूर करें, इससे आपके संबंध बेहतर होंगे। आज के दिन अगर चांदी के बर्तन में खीर खाएंगे तो आपके लिए शुभ रहेगा।
आपके लिए आज का शुभ रंग महरून रंग और आपके लिए आज का लकी नंबर दो रहने वाला है। बात करेंगे धनु राशि की। धनु राशि में चंद्रमा आज ग्यारहवें स्थान में विराजित है, जिसके फलस्वरूप परिवार की कला सुधारने में आज आपको सफलता मिलेगी। पुराने विवाद और परेशानियां खत्म हो सकते हैं। सोचे हुए काम भी आपके पूरे होंगे। साथ ही साथ किस्मत का साथ भी मिलेगा। कुछ लोगों के साथ आपके मनमुटाव हो सकते हैं, जिसके कारण आप चिंतित भी रहेंगे। आज अपने वाहन को सावधानी पूर्वक और नियंत्रण में चलाएं। दुर्घटना के योग बन रहे हैं तो आपको थोड़ा संभल कर रहना होगा। आज व्यापार और धन की बात करें तो आज व्यापार के मामले में कोई भी फैसला जल्दबाजी में ना लें। आज आपके ज़्यादातर शौक पूरे होंगे। खरीदारी के योग भी आपके लिए बन रहे हैं, जिसके कारण आपका खर्च भी बढ़ेगा। विद्यार्थी की बात करें, विद्यार्थियों की मेहनत सफल रहेगी तो मेहनत में किसी प्रकार की कोई भी कमी बिल्कुल ना रखें। स्वास्थ्य की बात करें तो आज आपके स्वास्थ्य में उतार चढ़ाव आ सकता है। थकान और आलस्य भी बना रहेगा। मन में थोड़ी चिड़चिड़ापन भी आज रह सकती है। प्रेम संबंध की बात करें तो आज जीवन साथी से कोई उपहार आपको मिल सकता है। आपके प्रेम संबंध मजबूत होंगे। पति पत्नी के बीच अच्छी समझ भी बनी रहेगी। आज के अगर बेसन से बनी हुई चीजें खाएंगे तो आपके लिए शुभ रहेगा। आपके लिए आज का शुभ रंग केसरिया रंग और आपके लिए आज का लकी नंबर बारह रहने वाला है। बात करें मकर राशि की। मकर राशि में चंद्रमा आज बारहवें स्थान में विराजित है, जिसके फलस्वरूप आज आपका मन सामाजिक कार्यों में लगा रहेगा। परिवारजनों का स्नेह आप पर बना रहेगा। लंबी यात्रा के योग आपके लिए बन रहे हैं और यात्रा आपकी शुभ रहने वाली है। जहां कहीं भी जाएंगे आपको काम बनेगा। कार्य क्षेत्र में आपके अधिकारी प्रसन्न रहेंगे। रुके हुए और फंसे हुए कार्य आपके पूरे हो सकते हैं। अपनी वाणी पर नियंत्रण रखें। ज़्यादा आत्मविश्वास में तो बिल्कुल भी ना पड़ें, काम इससे आपके बिगड़ सकते हैं। आज आपको अपनी बात किसी से शेयर करने का मन करेगा, लेकिन बातें शेयर करने के लिए व्यक्ति का चुनाव बहुत ही सोच समझ कर करें। व्यापार और धन की बात करें तो पैसे कमाने के नए मौके आपको मिलेंगे, साथ ही खर्च की अधिकता भी रहेगी। विद्यार्थी की बात करें तो विद्यार्थियों को सफलता प्राप्त करने के लिए ज़्यादा मेहनत करना पड़ेगा, लेकिन जो विद्यार्थी मेहनत करेंगे उन्हें सफलता की प्राप्ति भी जरूर होगी। स्वास्थ्य की बात करें तो स्वास्थ्य के मामले में आज सावधानी बरतें। मौसमी बीमारियां आपको परेशान कर सकती है। आज प्रेम संबंध की बात करें तो आपके जीवन साथी का रवैया आपको परेशान कर सकता है। शादीशुदा लोगों को सावधान रहने की जरूरत है। आज आपके लड़ाई झगड़े भी हो सकते हैं। आज के अगर दही अपने खाद्य पदार्थ में शामिल करेंगे तो आपके लिए शुभ रहेगा। आपके लिए आज का शुभ रंग आसमानी रंग और आपके लिए आज का लकी नंबर सात रहने वाला है। बात करें कुंभ राशि की। कुंभ राशि में चंद्रमा आज प्रथम स्थान में विराजित है, जिसके फलस्वरूप आज आपको आपके भाइयों और मित्रों का सहयोग प्राप्त होगा। काम धंधा बढ़ाने के लिए जो भी मेहनत आपने अपने पिछले दिनों में किया है उसका फल आपको अब मिलेगा। आपके सोचे हुए काम भी पूरे हो सकते हैं, साथ ही आपके आक्रामक रवैये की वजह से आप थोड़े परेशान भी रह सकते हैं। आज किसी से कर्ज बिल्कुल ना लें। नौकरी करने वाले जातकों के अपने सीनियर अधिकारियों से आज संबंध बिगड़ सकते हैं, तो यहाँ पे आपको सावधानी बरतनी चाहिए। व्यापार और धन की बात करें तो आपकी आय में बढ़ोतरी होगी। व्यापारियों के लिए भी आज के अच्छा रहने वाला है। आज कहीं निवेश करना आपके लिए लाभदायक भी सिद्ध हो सकता है, लेकिन निवेश सोच समझ कर ही करें। व्यापार और धन के बाद बात करेंगे विद्यार्थी की। विद्यार्थियों के लिए सफलता के योग बन रहे हैं। मेहनत में किसी प्रकार की कोई भी कमी बिल्कुल ना रखें। स्वास्थ्य की बात करें तो आज आपको गैस और एसिडिटी का सामना करना पड़ सकता है, तो अपने भोजन पर ध्यान दें और परहेज भी करें। प्रेम संबंध की बात करें तो जीवन साथी से सम्मान आपको मिल सकता है। दाम्पत्य जीवन आपका मधुर रहेगा और विवाहित प्रेमियों के लिए भी आज के दिन अच्छा रहने वाला है। आज के दिन अगर अरहर की दाल खाएंगे तो आपके लिए शुभ रहेगा। आपके लिए आज का शुभ रंग नीला रंग और आपके लिए आज का लकी नंबर चार रहने वाला है। बात करेंगे मीन राशि की। मीन राशि में चंद्रमा आज दूसरे स्थान में विराजित है, जिसके फलस्वरूप आज आपको नजदीकी दोस्तों और प्रेमी जनों से मदद मिल सकती है। किसी बुजुर्ग या अनुभवी लोग की सलाह लेंगे तो आपके समस्या का समाधान भी हो सकता है। आज आपको आपकी उत्सुकता कई नई चीजें भी सिखा सकती है। आज आपको छोटी-छोटी बातों पर गुस्सा भी आ सकता है, तो अपने गुस्से पर नियंत्रण रखें। आत्मविश्वास से आज परिपूर्ण रहेंगे, परंतु आय में कमी और खर्चों में अधिकता से चिंतित भी रहेंगे। अपनी काबिलियत पर भरोसा रखें, सब कुछ ठीक हो जाएगा। समाज में आपको मान सम्मान भी मिलेगा। व्यापार और धन की बात करें तो आज व्यापार करने वाले जातकों के आय में कमी आ सकती है। व्यापारी जन अपने फैसले जल्दबाजी में ना लें, आपकी खर्च भी आज बढ़ेगी। विद्यार्थी की बात करें तो विद्यार्थियों का मन आज पढ़ाई में लगेगा और उनको सफलता भी मिलेगी। स्वास्थ्य की बात करें तो थकान हो सकती है, नींद में कमी भी आ सकती है। पुराने रोग आपको आज परेशान भी कर सकते हैं। प्रेम संबंध की बात करें तो दाम्पत्य जीवन की खुशियां बढ़ सकती है। प्रेमियों के लिए आज का दिन अच्छा रहने वाला है। अनुकूल नतीजे मिलने के योग भी बन रहे हैं आज। अविवाहित जातकों के लिए आज विवाह के प्रस्ताव भी आ सकते हैं। आज के दिन लोहे के बर्तन में खाना पकाते हैं या खाना खाते हैं तो आपके लिए शुभ रहेगा। आपके लिए आज का शुभ रंग केसरिया रंग और आपके लिए आज का लकी नंबर तीन रहने वाला है। तो मित्रों ये था आज के बारह राशि का राशिफल। अब जान लेते हैं आज का शुभ समय। आज का शुभ समय यानी कि गुलिक काल रहने वाला है दिन के दस बजकर छियालीस मिनट से लेकर बारह बजकर छब्बीस मिनट तक। इस समय में कोई भी नया कार्य आरंभ करेंगे उसमें आपको सफलता मिलेगी। आज का अशुभ समय यानी कि राहु काल रहने वाला है शाम के बारह बजकर छब्बीस मिनट से लेकर दो बजकर सात मिनट तक। इस समय में कोई भी नया कार्य करने से बचें और सफलता हाथ लग सकती है। दिशाशूल आज उत्तर दिशा में है। उत्तर दिशा में किसी भी खास प्रयोजन से यात्रा ना करें। शुभ खाद्य आज का रहने वाला धनिया। धनिया का एक दो दाना खाकर यात्रा आरंभ करेंगे तो आपके कार्य आज बनेंगे। तो मित्रों ये था आज का संपूर्ण राशिफल। कल के संपूर्ण राशिफल के लिए जुड़े रहें Dharma Shiksha के साथ और देखते रहें Dharma Shiksha. जय माता दी।